देखो, जब आप original marksheet के लिए e-service के थ्रू अप्लाई करते हो और अगर आपको अप्लाई करते समय एक एरर शो होता है, जैसा कि मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, हम e-service में आ जाएंगे और अप्लाई पर क्लिक करेंगे और अप्लाई पर क्लिक करने के बाद देखोगे कि आपको e-service के थ्रू original marksheet मंगाने का आपको ऑप्शन मिलता है। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे original marksheet part admission और यहाँ पर दो सौ रुपये लिखा हुआ है। तो जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो एक एरर शो होता है, ये आप देखोगे चार सौ तीन का एक एरर शो हो रहा है और नीचे लिखा हुआ है not allowed. तो ये एरर क्यों शो हो रहा है और इसका सोल्यूशन क्या है, कैसे आप अपने घर बैठे original marksheet को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले आप ये समझो कि ये एरर क्यों आ रहा है। सबसे पहले आप ये समझ लो कि ये एरर क्यों आ रहा है। तो इसके लिए आपको ये समझना होगा कि डुअल एनरोलमेंट और पार्ट एडमिशन होता क्या है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये सिर्फ पार्ट एडमिशन का original marksheet है जिससे आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर आप ये समझ लो कि पार्ट एडमिशन क्या होता है। तो देखो, पार्ट एडमिशन का मतलब ये है कि आप पहले से किसी बोर्ड में पढ़ाई कर रहे थे, यानी कि स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे थे, जैसे कि मान लो कि सी बी एस ई से पढ़ाई कर रहे थे, आपने दसवीं क्लास पास कर लिया सी बी एस ई से और उसके बाद चाहते हो कि अपने मार्क्स में इम्प्रूवमेंट करना है और उसके बाद आपने nios में अप्लाई कर दिया जिस भी सब्जेक्ट में आपको इम्प्रूवमेंट करना है, और nios से अगर आप पास हो गए हो तब आप यहाँ पर original marksheet के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, इन शॉर्ट मैं आपको थोड़ा सा और बताता हूँ। देखो, सपोज करो कि आप nios के पहले से स्टूडेंट्स हो, ठीक है, जैसे कि फ़र्स्ट टाइम आपने nios में दसवीं क्लास में एडमिशन लिया और मान लो कि आप पहली बार एग्ज़ाम दिए फेल हो गए, फिर दूसरी बार एग्ज़ाम दिए हो और पास हो गए हो, तो उस केस में यहाँ से आप original marksheet के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। यहाँ से जो original marksheet apply करने का जो ऑप्शन है सिर्फ उनके लिए है जो पार्ट एडमिशन के स्टूडेंट्स हैं। और पार्ट एडमिशन के स्टूडेंट्स कौन होते हैं? जो ऑलरेडी किसी बोर्ड से अपनी दसवीं क्लास की पढ़ाई या बारहवीं क्लास की पढ़ाई कर चुके होते हैं, उसके बाद वो इम्प्रूवमेंट के लिए या जो भी कहो फेल वाले सब्जेक्ट के लिए ऑन डिमांड एग्ज़ाम देते हैं या पब्लिक एग्ज़ाम देते हैं, तो उनके लिए nios क्या करती है, ये पार्ट एडमिशन का original marksheet apply करने का ऑप्शन इनको प्रदान करती है, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। तो ये जो एरर यहाँ पे आ रहा है ना, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जब हम original marksheet part admission पर हम क्लिक कर रहे हैं तो ये जो एरर आ रहा है ना वो इसी वजह से आ रहा है, क्योंकि ये जो स्टूडेंट्स है वो पार्ट एडमिशन के स्टूडेंट्स नहीं है, ये nios के ही स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने दसवीं क्लास में एडमिशन लिया था, किसी अदर बोर्ड से इन्होंने पढ़ाई नहीं करा है, फर्स्ट टाइम इन्होंने nios में ही एडमिशन लिया है। तो ये अप्लाई नहीं कर सकते हैं original marksheet के लिए। इनकी marksheet जो है ना, या तो बाई पोस्ट इनके घर पर आती है या इनके स्टडी सेंटर से मिलता है या फिर इनके रीजनल सेंटर से मिलता है।
जो पार्ट एडमिशन वाले स्टूडेंट्स होते हैं ना, जो किसी अदर बोर्ड से कर कर चुके होते हैं अपनी पढ़ाई, ठीक है, और बाद में वो nios में एडमिशन लेते हैं इम्प्रूवमेंट के लिए या फिर जो भी कहो फेल वाला जो सब्जेक्ट होता है उसको मतलब पास करने के लिए, तो वो स्टूडेंट्स जो है ना यहाँ से अपनी original marksheet के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पार्ट एडमिशन का मतलब यहाँ पर आप समझ गए होंगे, पार्ट एडमिशन और डुअल एनरोलमेंट जो होता है वो दोनों एक ही होता है। जब कोई बंदा पहले से ही पढ़ा लिखा होता है, यानी कि किसी अदर बोर्ड से पढ़ के आता है और nios में एडमिशन लेता है इम्प्रूवमेंट के पर्पज़ से या फिर अपने फेल सब्जेक्ट को क्लियर करने के पर्पज़ से, तो उस केस में nios क्या करती है, उनको ऑनलाइन marksheet मंगाने की सुविधा देती है ओरिजिनल वाली, और ऑफलाइन भी मंगा सकते हैं, ठीक है। जो nios के पहले से स्टूडेंट्स हैं ना, वो यहाँ से अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इस बात का आप ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पर देखो लिखा हुआ है पार्ट एडमिशन, और पार्ट एडमिशन का मतलब ये होता है कि जो पहले से पढ़े हुए हैं और बाद में इन्होंने पढ़ाई करने के बाद इन्होंने इम्प्रूवमेंट के लिए या फेल सब्जेक्ट को क्लियर करने के लिए एडमिशन लिया है या एग्ज़ाम दिया है, उनके लिए है ये, ठीक है। तो जो nios के स्टूडेंट्स हैं ना, वो यहाँ से अप्लाई कर ही नहीं सकते, ठीक है, और ऑफलाइन भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ऑफलाइन भी आपको अप्लाई करने का कोई सुविधा नहीं मिलता है। nios जो है ना आप लोग की सर्टिफिकेट को आपके घर पर भेजती है, नहीं भेजती है तो उस केस में आपके आपके स्टडी सेंटर वालों को भेजती है, वहाँ पर भी नहीं भेजती है तो उस केस में आपको रीजनल सेंटर वाले के पास से जाकर लेना होता है, ठीक है। तो ये जो marksheet यहाँ से अप्लाई करने का ऑप्शन है ना, ये सिर्फ पार्ट एडमिशन के स्टूडेंट्स के लिए है जो ऑलरेडी किसी बोर्ड से अपनी पढ़ाई कर चुके हैं, ठीक है। अब फेल हो गए हैं या इम्प्रूवमेंट के लिए आए हैं वो अलग बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे। और कुछ।